का जो प्रदक्शन रहा है बहुत ही बढ़िया रहा है और आप जान रहे हैं बिहार से ही चुना उठा और जिस साप से हम लोगों ने चुना मुद्धों पर लड़ने का काम किया है वो आप सब लोग देख सकते हैं तो आयोध्या में राम जी का आर्शिरवाद तो इंडिया किरवद्धन को हम लोगों को मिला तो कहीं भी जो है आप देखेगा एक चीज तो साफ हो गया कि जो मोदी जी की बात करते थे कि मोदी साक्तर मोदी साक्तर वो खताम हो गया भाजपा जो है मेजोरिटी से दूर चली गई है जो सहयोगी है अब उन पर डिपेंजन थे और हम हम लोग तो खुशी है इस बात की कि भाई चलो हम लोग जो चर्विधान लोकतंत रोकने बचाने का जो प्रयास था इसमें हम लोग जो है काफी हट तक कामयाब हुआ है अब हम बारी यही उमीद है कि जो भी नई सरकार बने खास तोर पे बिहार को विसेश राज का दर्ज विसेश राज का दर्जा मिलना चाहिए किसी भी कीमत पर जो आरक्षन की सीवा जो पचकतर परसेंट है उसको schedule line में टालना है अगर होता है कुछ ऐसा अगर हम लोगों के पास आगा तो अगर हम लोगों के पास आगा तो अगर हम ज़रूर नहींगे बहुत रहा है जो production रहा है बहुत ही बढ़िया रहा है और आप जान रहे हैं बिहार से ही चुना उठा और जिस साप से हम लोगों ने चुनाव मुद्धों पर लड़ने का काम किया है वो आप सब लोग देख सकते हैं अगर आयोध्या में राम जी का अर्शिरवाद तो हिंडिया गर्वधन को हम लोगों को मिला तो कहीं भी जो है आप देखेगा एक चीज तो साफ हो गया कि जो मोदी जी की बात करते थे कि मोदी साक्टर मोदी साक्टर वो खताम हो गया भाजपा जो है मेजोरिटी से दूर चली गई है जो सहयोगी है अब उन पर डिपेंडेंट है और हम लोग तो खुशी है इस बात की कि भाई चलो हम लोग जो चर्विधान, लोकतत, रोकने बचाने का प्रयास था उसमें हम लोग जो है काफी हट तक कामयाब हुआ अब हम बारी यही उमीद है कि जो भी नई सरकार बने खास तोर पे बिहार को विसेश राज का दर्जा दिलाए पर जो हम लोगों ने 75% जो आरक्षेन जो बढ़ाया है उसको scheduled line में जो है वो किया जाए आप चाहते हैं कि सरकार इंडिया बनाए बनाना चाहिए प्रयास करना चाहिए देखे हमारी सरकार प्रयास रद तो हम लोग रहेंगी उसमें प्रयास रद लोगों को रहना चाहिए आपने कहा है जो आजून के बाद नीतिजी बड़ा फैसला ले सकते हैं अब जो हम लोगों के बाद बात है कि भाई विशे भिहार को विशेष राज का दर्जा मिलना चाहिए अगर होता है कुछ ऐसा अगर हम लोगों के पास आगा तो हम लोगों जरूर करें अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें